अस्सलाम वालेकुम टू ऑल। तो आज हम बनाने जा रहे हैं anda palak ki sabji, जो कि सर्दियों के मौसम में बहुत ही हेल्दी होती है। अंडा और पालक से बहुत ही अच्छी और बेहतरीन सी सब्ज़ी बनाकर तैयार करेंगे हम। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। अंडा पालक बनाने के लिए सबसे पहले हम पालक को साफ़ धो लेंगे और एक कढ़ाई में पानी चढ़ा देंगे ताकि हम पालक को उबाल सकें। दो से तीन मिनट के लिए हाई फ्लेम पर हम पालक को उबालेंगे। अब हम क्या करेंगे कि इसमें हरा धनिया ऐड करेंगे एक मुट्ठी के करीब और तीन से चार हरी मिर्च ऐड करेंगे। अब अच्छे से डुबो देंगे पानी में। लीजिए, हमारे पालक को उबलते हुए दो मिनट हो चुके हैं। अब ये अच्छी तरह से बॉईल हो चुकी है। अब हम क्या करेंगे कि एक बार इसको अच्छी तरह से मिला देंगे। अब हम क्या करेंगे कि गैस के फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और एक चिमटे की मदद से सारे पालक को अलग निकाल लेंगे एक प्लेट में। अब हम क्या करेंगे कि चूँकि हमारी पालक उबल चुकी है तो हम उसको ऐसे ही नहीं रखेंगे, बल्कि ठंडे पानी में डालेंगे ताकि इसका कलर बिल्कुल भी चेंज ना हो। पालक हो या कोई भी पत्ते वाली सब्ज़ी को बॉईल करने के बाद इसको ठंडे पानी में डालना चाहिए ताकि इसका कलर चेंज ना हो। लीजिए, अब हमारी पालक अच्छी तरह से ठंडी हो चुकी है। अब हम इसको एक ब्लेंडिंग जार में डालेंगे ताकि हम इसका अच्छा सा एक पेस्ट तैयार कर लेंगे। पालक का पानी अच्छी तरह से निचोड़ कर डालें ताकि इसमें पानी ना रहे। तो चलिए अब हम पालक को ब्लेंड कर लेंगे। लीजिए, अब हमारे पालक का पेस्ट रेडी है। देखिए इसका कलर कितना परफेक्ट आया है। इसी तरह का कलर चाहिए था हमें। तो चलिए अब हम क्या करेंगे कि पेस्ट को साइड में रखेंगे, जिसका यूज़ हम बाद में करेंगे। अब हम 200 ग्राम दही ले लेंगे, जिसमें चंद स्पाइसेस मिलाएंगे। आधा चम्मच नमक ले लेंगे, आधा चम्मच हल्दी पाउडर ले लेंगे और डेढ़ चम्मच लाल मिर्च पाउडर ले लेंगे। एक चम्मच धनिया का पाउडर ले लेंगे और हल्का सा पानी डालेंगे। इसमें डालकर ये तमाम मसालों को दही में अच्छी तरह से विस्क कर लेंगे। हम ये सारे मसाले दही में इसलिए मिला रहे हैं ताकि हमारे ग्रेवी का टेस्ट और टेक्सचर बहुत अच्छा आए और हमारा दही भी ना फटे। दही में मसाले मिलाकर डालने से दही नहीं फटेगा, जिसके चांसेस बहुत कम रहेंगे। तो चलिए अब हमारा मसालेदार दही रेडी है। अब हम इसको साइड में रखेंगे, जिसका यूज़ हम बाद में करेंगे। हम क्या करेंगे, चंद बॉईल एग्स ले लेंगे और एक कढ़ाई चढ़ा लेंगे और एग्स को हम हल्का सा इस तरह से कट्स लगाते जाएंगे ताकि हमारे अंडों में मसाला अच्छी तरह से अंदर तक चला जाए। इसी तरह से हम हमारे सारे अंडे रेडी कर लेंगे। तो चलिए अब हम क्या करेंगे कि कढ़ाई में एक चम्मच तेल डालेंगे और तेल की अच्छी तरह से गर्म होने के बाद अब हम क्या करेंगे, जो अंडों को हमने कट लगा कर रख लिया है वो डाल देंगे।
और हाई फ्लेम पर इसको हम फ्राई करेंगे दो से तीन मिनट के लिए। लो फ्लेम पर फ्राई करने से अंडे सही तरह से फ्राई नहीं होंगे, बॉइल्ड एग्स नीचे से लग जाएगा। लीजिए, अब हमें बॉइल्ड एग्स को फ्राई करते हुए एक मिनट हो चुका है। अब हम क्या करेंगे कि इसमें चंद स्पाइसेस ऊपर से स्प्रिंकल करेंगे। दो चुटकी भर लाल मिर्च पाउडर स्प्रिंकल करेंगे हम अंडों के ऊपर से, इस तरह से। अब हम दो चुटकी भर नमक स्प्रिंकल करेंगे अंडों के ऊपर से, ताकि हमारे अंडे अच्छे टेस्टी हों, इसमें स्पाइसेस का टेस्ट आए। नमक मिर्च लगाने के बाद एक और मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे हम मीडियम फ्लेम पर। लीजिए, अब हमें अंडों को फ्राई करते हुए तीन मिनट हो चुके हैं। ये परफेक्टली अच्छी तरह से फ्राई हो चुके हैं। अब हम उसको एक प्लेट में निकाल लेंगे और उसको एक साइड में रख देंगे, जिसका यूज़ हम बाद में करेंगे। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं anda palak ki sabji. सबसे पहले हम एक कढ़ाई ले लेंगे जिसमें हाफ कप ऑयल डालेंगे और तीन हरी इलायची डालेंगे, एक से दो इंच दालचीनी डालेंगे और तीन से चार अदद लौंग डालेंगे। अब इन खड़े मसालों को चंद सेकंड के लिए भून लेंगे। इस तरह से भुनने के बाद एक मीडियम साइज़ की बारीक कटी हुई प्याज डालेंगे हम इसमें। इसको फ्राई कर लेंगे अच्छी तरह से ताकि इसका हल्का सा कलर चेंज हो जाए। लीजिए, हमें प्याज को फ्राई करते हुए दो मिनट हो चुके हैं, इसका कलर चेंज हो चुका है। इस स्टेज तक फ्राई करना था हमें। अब हम क्या करेंगे कि एक छोटा सा टमाटर कट करके डालेंगे इसमें, इसको भी मिला लेंगे प्याज और तेल में। अब हम क्या करेंगे कि इसमें एक चम्मच अदरक लहसुन पेस्ट ऐड करेंगे और उसको भी तेल में अच्छी तरह से भून लेंगे हम, ताकि हमारे टमाटर और अदरक लहसुन का कच्चापन चला जाए। दो मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर भून लेंगे। लीजिए, दो मिनट हो चुके हैं, हमारे टमाटर अच्छी तरह से गल चुके हैं। अब हम जो मसालेदार दही बनाकर रखा था उसको डाल देंगे। हल्का सा पानी मिलाकर डालेंगे। अब उसको मिला लेंगे टमाटर और प्याज में अच्छी तरह से। गैस के फ्लेम को लो करते हुए मिलाएंगे हम, ताकि हमारा दही ना फटे। करीब दो मिनट अच्छी तरह से मिलाने के बाद अब गैस के फ्लेम को मीडियम कर देंगे हम। अब हम क्या करेंगे कि इसको कवर करके तीन से चार मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर छोड़ देंगे, ताकि हमारे दही का कच्चापन चला जाए और मसाले हमारे अच्छी तरह से पक जाएं। लीजिए, तीन मिनट हो चुके हैं, एक बार चेक कर लेंगे। लीजिए, हमारी ग्रेवी अच्छे से बनकर तैयार हो चुकी है। एक बार मिला लेंगे। इस तरह की कंसिस्टेंसी चाहिए हमें। अब हम क्या करेंगे कि इसमें आधी चम्मच गरम मसाला पाउडर ऐड करेंगे और मिला लेंगे एक बार ग्रेवी में गरम मसाले को। अब हम क्या करेंगे कि जो हमने पालक का पेस्ट बनाकर रेडी किया है उसको डाल देंगे। अब हम क्या करेंगे कि जार में हल्का सा पानी डालकर मिलाकर सारी पालक डाल देंगे और अच्छी तरह से मिला लेंगे। गैस के फ्लेम को हम लो करेंगे मिलाते वक्त। इसी तरह से अच्छी तरह से नीचे से मिलाते जाएंगे ताकि मसाला हमारे पालक में अच्छी तरह से मिल जाए। अब हम क्या करेंगे कि गैस के फ्लेम को मीडियम कर देंगे और कवर करके दो से तीन मिनट के लिए रख देंगे ताकि हमारी पालक मसालों में अच्छी तरह से मिल जाए और उसका कच्चापन चला जाए। लीजिए तीन मिनट हो चुके हैं। अब हमारी पालक अच्छी तरह से पक चुकी है। एक बार मिला लेंगे। देखिए इसका परफेक्ट कलर आ चुका है और हल्का सा तेल भी आ चुका है ऊपर से। अब हम क्या करेंगे कि इस स्टेज पर हमने जो अंडे बॉईल करके फ्राई किए थे उसको डाल देंगे और कवर करके तीन से चार मिनट के लिए लो फ्लेम पर छोड़ देंगे। दो मिनट बाद हम क्या करेंगे कि इसमें एक चम्मच कसूरी मेथी ऐड करेंगे, ऊपर से स्प्रिंकल कर देंगे और एक बार मिला लेंगे चम्मच की मदद से। अच्छी तरह से मिलाने के बाद फिर से कवर करके अगले दो मिनट के लिए छोड़ देंगे। लीजिए अब हमें रखे हुए दो मिनट हो चुके हैं, एक बार चेक कर लेंगे। लीजिए अब हमारे अंडे पालक की सब्ज़ी रेडी हो चुकी है। देखिए कितनी शानदार बनकर तैयार हुई है और ये इसका कलर भी एकदम परफेक्ट आया है। बढ़ती ठंड में अंडा पालक की करी बनाइए और ठंड को दूर भगाइए। सर्दियों के मौसम में ये हेल्थ वाइज बहुत अच्छी होती है। आई होप कि आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी होगी, तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें और मुझे फीडबैक ज़रूर दें। अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी है तो मेरे वीडियोस को लाइक करें, SHARE करें और मेरे चैनल को SUBSCRIBE करना मत भूलें। मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़ एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।